नमस्कार आगे बढ़ते हैं और पाठ संख्या 421 चार सो एकेश और आज भी बात होगी धनु लग्ण में गुरु की लेकिन आज बात होगी नवे अस्थान से लेकर के बार्वे अस्थान तक पीछे के दो पाठ को यदि पढ़ लिए हैं तो नवे से बार्वे अस्थान को समझना भी सरल हो जाएगा और हम तो आपके लिए उपस्थित होते ही हैं अगर नई भी पढ़े हैं तो आज यदि हम बताएंगे तो कल से आप करम से पढ़ना सुरू किजेगा तो जोतिस आप स परण करेंगे लेकिन आप लोगों को यदि किसी को जल्दी में सीखना हो तो हमारे पाठ करम को जोयन कर सकते हैं जनवरी और जून में पाठ करम प्रारंब होता है और उसके लिए कभी भी फोन करके अपना रिजिस्टेशन करा सकते हैं तो चली आगे बढ़ते हैं आगे अस्थान में है यह अंडरिस्टूड है इसको मान करके चलेंगे दूसरा द्वादसेस गुरु नवम अस्थान में है क्योंकि काल पुरुस में यह द्वादस अस्थान का भी स्वामी होता यह भी जानेंगे गुरु नवम का कारक होकर के नवम में बैठा है तो क्या क प्तारग भाव नासाई जैसे बिसियों को समझना होगा, ये भी हम लोगों को जानना जरूरी है. गुरुश पत्रिका में लगने सोकर के नवम में है, तो लगन को कितना ताकत मिलेगा? इसको भी समझना है. गुरु इस पत्रिका में चतुर थेश होकर के नवम में बैठा है तो वाहन, धन और भूमी से मकान से सम्मंदित कितना लाव होगा इस विशे को भी जानना है तो कितना सरल हो गया न और गुरु के जो सुतंत्र कारकत्व हैं कि धन होगा, पुत्र होगा, आनन्द मिलेगा गुरुवों का सहयोग मिलेगा, बड़ों से बड़ा आदर मिलेगा इन विशियों का भी हम लोगों को ध्यान में रखना होगा तो गुरु नवम में है तो जातक धार्मिक प्रविर्थ के होंगे अपने पिता के साथ मिल जूलकर आगे बढ़ने वाले होंगे अगर कारक के अनुसार यहाँ पर इसको समझना चाहें तो यह नवम का फल थोड़ा अल्प कर सकता है यदि ये इस अस्थान में किसी असुग्र से द्रिष्ट हो या अकेला इस्थित हो अन्यता ये किसी प्रकार की हानी नहीं करेगा अब गुरु नवम अस्थान में तो धार्मिक यात्रा, धार्मिक आयोजन, धार्मिक कारियों में निपुनता यह सब आपको प्राप्त होगा और नवम अस्थान में बैट करके जब लगन को देखेगा तो आपको कितना बीवेकी बनाएगा और लगन के साथ-साथ यह पंचम अस्थान को भी दृष्टी देता है नवम दृष्टी से तो पंचम दृष्टी से लगन को और नवम दृष्टी से पंचम अस्थान को देख रहा है और सब्तम दृष्टी से पराक्रम अस्थान को देख रहा है तो आप कितने बीवेकी होंगे, बुद्धिमान होंगे, जीवन आपका अनुसासित होगा साथ में सब को प्रेम करने वाले होंगे higher education प्राप्त करेंगे PhD करेंगे research करेंगे उच पद पर पदास्थापित हो सकते हैं क्योंकि यह आपका पुरवारजित कर्म है यहाँ यदि गुरू के दृष्टी है तो आपको यह समझना होगा और यह मानना होगा कि आपके पिछले जन्मों के कर्म अच्छे है तो इस जन्म में भी उसका लाब मिलेगा पराक्रम अस्थान के उपर दृष्टी है तो हम क्या कह सकते हैं कि अपने बल के से यह नहीं कि हमारे पिता जी ने इतना धन कमाया हम उसके उपर ही ऐसो आराम की जिन्दगी जी रह नहीं अपने बाहु बल से अपने पराक्रम से अपने जीवन को निश्चित करेंगे कि आगे कहां तक जाना है तो यह हो गया कि गुरु नवम में बैठेगा और वहां से इसकी दृष्टी लगन के उपर तीसरे के उपर और पंचम स्थान के उपर जाएगा तो किस परकार का फल होगा अब गुरु यदि दसम स्थान में इस्थित हो तो हम किस परकार के फल की बात करेंगे उसको समझने की जरूरत है गुरु दसम स्थान में है अब हम क्या कहेंगे कि लगने इस दसम में है ऐसे जातक कम उम्र से अब कम उम्र में हम बाल मजदूरी या बाल लिकाल से कारज करने की बात नहीं करेंगे लेकिन हम जरूर कहेंगे कि बहुत कम उम्र में अपना काम शुरू कर लेना या कहीं भी नौकरी जल्दी प्राप्त कर लेना ये संभव है यदि गुरू दसमस्थान में ये भी संभव है कि अपने सहयोगियों के साथ मिल जूल कर काम करना और हमेशा आपके कार्ज कुसलता में बृद्धी होते रहना ये भी संभव है यदि दसमस्थान में गुरू है अनुसासित कर्म करेंगे और ऐसे जातक संभव है कि अपने कार्ज छेत्र में बहुत जूट फरेव का सहारा नहीं लेंगे अब यहाँ इसी है गुरू लेकिन ये कालपूरूस के अनुसार यहाँ पर ये नीच का होता है और भावार्त रतनाकर में हमने जो पढ़ाया है कि मेश लगन में गुरू नवंका स्वामी होने के बाबजूद भी यदि दस्वे अस्थान में है तो वो तीसरे से आठवा और आठवा और आठवा से तीसरा होने के कारण मिर्तिवत तक दे सकता है तो यहाँ पर इसकी भी संभावना होती है इसलिए अन्य ग्रहों को साधते हुए यहाँ यदि गुरू को देखें तो वो और भी अच्छा होगा चतुरत अस्थान के उपर द्रिष्टी होने के कारण वो अपने घर को ही देख रहे है तो उस घर की विर्दी कराएंगे तो एक से अधिक वाहन और एक से अधिक मकान का सुख जीवन में प्राप्त होगा यहाँ बैट करके धन अस्थान के उपर द्रिष्टी दे रहे हैं तो धन की विर्दी कराएंगे अर्थात आपको धन संचेर करने की आदत होगी बहुत लोग बहुत पैसा आर्म करते हैं लेकिन उसको संचित नहीं रख पाते हैं और बहुत लोग थोड़ा ही आर्म करते हैं लेकिन वो पैसे को संचित रख पाने में सक्षम होते हैं तो ऐसे जातक धन को संचित रखने में सक्षम होंगे अपने परिवार अपने कुटुम्ब जनों का भी विशेश रूप से ध्यान रखेंगे और उसकी वानी भी अनुकूल होगी और यहाँ वानी अस्थान के उपर गुरू की दृष्टी होने से वाक्सिद्धियों को प्राप्ट करेंगे अईसे में यदि आप जोतिशाचारी है या नहीं हैं दोनों जगाँ उपर आप यदि कुछ कहेंगे तो आपका बात सच हो जाएगा तो यह वानी अस्थान के उपर गुरू की दृष्टी होने का प्रभाव वहाँ से जब छटे अस्थान को देखेंगे तो एक परिशानी रहेगा जीवन में स्वास्थ से संबंदित परिशानी हो सकता है थोड़े जरुरत होने पर भी जल्दवाजी में आप रिन ले सकते हैं और आपके सामने आपका सत्रु खड़ा हो सकता है तो ये संधर्स आपके जीवन में रहेगा लेकिन ऐसा नहीं है कि इससे आपको बहुत परिशानी हो जाएगी नहीं संबालने का भी सामर्स आपके पास होगा चलिए अब गुरु यदि एक आदस अस्थान में हो तो क्या फल करेगा गुरु को यहाँ आप समझने की जरूरत है तो कहा गया है कि एक आदस अस्थान में जिस भाव का स्वामी गया हो उस भाव की भी बिर्दी हो जाती है जो ग्रह गया हुआ हो उस ग्रह के भी सतंतर कारकत्वों की बिर्दी हो जाती है तो अब यहाँ गया कौन है पहले ये समझ लिजिए तो कालपूर उसके अनुसार नौमेस और द्वादसे एकादस अस्थान में है बर्तमान पत्रिका में लगनेस और चतुर्थेस एकादस अस्थान में है चार भावों के सिर्कारक हैं कौन-कौन से भावों के दूसरे के पाँचमे के नवे के और ग्यारमे के भी ये एकादस अस्थान में इस्थित है और गुरू एकादस अस्थान में इस्थित है तो गुरू के कारकत्वों के ब्रद्धी होगी दूसरे भाव के कारक हैं तो दूसरे भाव से भी सम्मंदित कारी को गुरु वहां इस्थित होकर के अच्छा कर सकेगा कालपूरुस में धर्म अस्थान के स्वामी होकर के एकादस में है तो धर्म की भी बृद्धी होगी बर्तमान पत्रिका में लगने सोकर के एकादस में है तो हो सकता है कि ओवर कन्फिडेंट हो जाए इससे बचना भी चाहिए चतुर्थे सोकर के एकादस में है तो एक वाहन और एक घर से सुख नहीं या वहाँ पे आपको संतोस नहीं, एक से अधिक वहार और एक से अधिक घर होने की संभावना है। अब इसकी द्रिष्टी पराक्रमस्थान के उपर है, पंचमस्थान के उपर है, पहले पराक्रम को समझ लिजिए। ऐसे जातक को नौकर चाकर का सुख मिलेगा, छोटे भाई वहन का सुख मिलेगा, और छोटे भाई बहन भी सुखी होंगे। अपने मित्रों का सहयोग मिलेदा, पंचमस्थान के उपर दृष्टी है तो आप निश्छल प्रेमी होंगे। यदि आप किसी के साथ प्रेम करेंगे तो उसको छलेंगे नहीं उसके साथ धोखा नहीं करेंगे उसके साथ फरेव नहीं करेंगे higher education लेना चाहेंगे तो बहुत अच्छा higher education ले सकते हैं तो हमारा कहना है कि किसी भी प्रकार से 11 अस्थान में बैट करके गुरु बहुत नुक्षान देने के लिए नहीं है साथमी दृष्टी के बाद यदि नौवी दृष्टी की बात करें तो वह सब्तम अस्थान के उपर पहुंच रहा है तब यहां पर सब्तम स्थान के उपर यदि दृष्टी है तो संसारिक सुख भोगों की भी बृद्धी होगी पत्नी का बड़ा सहयोग मिलेगा पाटनर से लाब होगा लंबी यात्राओं का सुख प्राप्त करेंगे कई लोग यात्रा तो करते हैं लेकिन उसका आनंद नहीं मिलता उसका सुख नहीं मिलता लेकिन आपको लंबी यात्राओं का सुख प्राप्त होगा तो चलिए अब गुरु यदि दृदस अस्थान में हो तो क्या फल होगा इसको समझ लेते हैं कालपूरुस के अनुसार तो दृदसे सी है इसलिए बहुत नुक्सान की बात नहीं होगी हैं दृदस अस्थान में इसलिए दृदस का फल करना अनिवारी होगा दृष्टी छठे अस्थान के उपर है तो छठे का फल करना अनिवारी होगा दृष्टी आठवे अस्थान के उपर है तो आठवे का फल करना अनिवारी होगा और स्वेम बारवे में इस्थित हैं तो स्वेम के कारकतों की हानी भी होगा तो गुरू का बारवे अस्थान में जाना अच्छा नहीं अब गुरू बारवे अस्थान में है तो छटे अस्थान को देखेगा ये भी अच्छा नहीं एक ही दृष्टी बारवे से अच्छी होती है जो चतुर्थ अस्थान के उपर है अर्थाक सुख जीवन में मिलता रहेगा, सुख सम्रिद्धियां बनी रहेगी लेकिन उसी हिसाब से रोगरिन सत्रू भी आपके जीवन में प्रभावी रहेगे इस अस्थान को देख रहे हैं आयू तो बढ़ेगा आयू में तो परशानी नहीं आएगी लेकिन चोड़ चपेट दुरघटना आधी होने के भी संभावना अधिक हो और ये कब? जब गुरु की ही दसा हो ऐसे में गुरु यदि द्वादस में तो पुत्र सुख मिलेगा की नहीं मिलेगा संभाव बताना जब तक सारे इस्थित्ना कर दिये जाएं तब तक संभाव नहीं लेकिन जरूर पुत्र सुख में कमी हो सकता है पती के सुख में कमी हो सकता है धन की कमी हो सकती है आनन्द की कमी हो सकती है संतोस नहीं होगा जीवन में तो satisfaction की कमी हो सकती है अब जब सुख अस्थान को देखेंगे तो सुख के लिए हमें चिंता नहीं है लेकिन संघर्ष भी जीवन में रहेगा क्योंकि छटे अस्थान के उपर भी दृष्टी है और आठ्वे अस्थान के उपर भी दृष्टी है तो गुरू बार्वे में हो तो जीवन संघर्ष पूर्ण हो और स्वाल्प सुख भी प्राप्त हो स्वाल्प कहने का मतलब है कि जो सुख है उसमें बहुत ब्रिदिक कैसे होगा जब हमारे रोगरिनी सत्रू हो जाएंगे जब चोड़ चपेट दुर्गटना से कभी गरसित हो जाएंगे तो हम उमीद करते हैं कि बारा भावों में जो गुरू के विशे में हमने बताया आप बहुत सरलता से इसको समझे होगे कोई भी परशानी हो जाए आपके स्क्रीन पे नंबर चलता है हमसे पढ़ना हो या हमसे कंसल्टेशन लेना हो किसी भी सूरत में आप बेही चक फोन कर सकते हैं आज इतना ही आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवत है